दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पासपोर्ट डिस्पैच होने के कितने दिनों बाद फाइनली जो है वो चल कर हमारे घर तक हमारे हाथ में आता है दोस्तो पासपोर्ट के प्रकरिया है वो फोड़ी सी लंबी है यहां पर अप्लिकेशन अपॉंट्मेंट पूलिस विरिफिकेशन उसके बाद फाइनली जब सारी प्रोसेश जो है वो कंप्लीट हो जाती है उसके बाद आपका पासपोर्ट जो है वो प्रिंटिंग के लिए और जैसे ही वहाँ से dispatch होता है आपको sms या फिर email के माधियम से उसकी सूचना दी जाती है अगर आपने sms वाली सुविधा ले रखिए 50 रुपए दे कर तो आपको time to time sms के द्वारा आपको सारी information दे दी जाती है ऐसे में दोस्तों जैसे ही आपका passport dispatch का sms आता है mail आता है तो एक excitement जो है वह अपने आप बढ़ जाती है और no doubt passport बनवाने में हम सभी काफी ज़्यादा excited रहते हैं आखिरकार एक लंबे process के बाद हम सभी चाहते हैं कि जितनी जल्दी से जल्दी जो है वह passport बनकर हमारा हमारे घर पे कब आएगा ऐसे में दोस्तों क्यूरिसिटी जो है वह थोड़ी से बढ़ जाती है वह काफी जादा एक बेचैनी हो जाती है लोगों के मननों सुगता रह है इंडिया पोस्ट उसके थुरू आता है इसके लिए किसी भी प्राइवेट कूरियर कंपनी का परियोग नहीं किया जाता है तो यह आप इस पस्ट कर ले कि जो भी आपका passport आपके घर पे आएगा वह इंडिया पोस्ट का पोस्ट मैं लेकर आएगा यह किसी कूरियर के थ उबिधान नहीं है और वह चाहा कर भी आपको कॉल इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि वह जो इन्वेलब होता है जो लिफाफा होता है जिसके अंदर आपका passport होता है उस पे कोई भी phone number नहीं होता है वह सिर्फ और सिर्फ उस address पे आएगा जो address वहां पे प्रिंटेड है जो दाकिया आपको hand over करेगा किसी और इंसान को या फिर अगर घर आपका लोक रहेगा तो वह बापिस लेकर चला जाएगा और आपका जो passport है वह return हो जाएगा तो यह चोटी चोटी बाते हैं जिसका आपको ध्यान रखना है यह गलती आपको नहीं करना है तभी जो है आप पासपोर्ट आएगा डाकिया लेकर तो दोस्तों यहां पर आपको चीजों को समझने के लिए थोड़ा सा आपका अपना जो जो ग्राफिकल एरिया है वह आपको समझने की कोशिश करनी होगी जो ग्राफिकल एरिया मतलब कि आपका भगौलिक इस्तिति कि आप कि शहर में आप किस गाउ में रह रहे हैं या फिर आप उस राज्य की राज़धानी में रह रहे हैं ठीक है तो यहां पर मैं आपको बताता है जलूँ कि जो भी हमारा पासपोर्ट है वो बनकर आता है आर्पीयो से आर्पीयो मतलब कि इरिजिनल पासपोर्ट ऑफिस छेत्रिय पासप आपका पास्पोर्ट जो है या तो लखनव से जाएगा या गाजियाबाद से जाएगा थीक है तो इस तरीके से आपको समझना होगा कि जो भी आपका पास्पोर्ट है वह आपके जो राज की राजधानी आर्पियों वहां से भेजी जाती है अब वहां पर यह बात आती है कि आपका वहां आर्पियों से आपका उस राज की राज़ानी से आपका अपना जो एड्रेस है उसकी दूरी कितनी है अगर दोस्तों अगर बिल्कुल सेम शहर है मतलब सेम शहर मतलब कि अगर आप पटना से ही है तो अगर आज dispatch का message आया है ठीक है तो आपको जो है अगले दिन जो है शाम शाम तक receive हो जाएगा anyhow एक से दो दिन वहाँ पे नहीं होगा ठीक है वही अगर आप किसी दूसरे जिले से हैं आप समझें अगर किसी दूसरे डिस्टिक से हैं और में आप डिस्टिक के टाउन में ही रहते हैं तो आपको दूसरे से तीसरे दिन आपको मिलेगा पहले दिन आर्पियों से जो है आपका जो में सिटी है वहाँ जाएगा और दूसरे दिन आपके में सिटी से आपके address पे आएगा वही अगर आपके इसी ग्रामीन छेतर से हैं अगर आप गाउं से हैं मतलब कि जो जिला है वहां से भी काफी जदा दूर आपका गाउं है तो पहले क्या होगा आपका RPO से आपके जिले में जाएगा फिर उसके बाद आपके जिले से आपका जो प्रख दिन या फिर कहीं कहीं अगर आप बहुत ही सुदूर छेतर में रहते हैं तो आपको एक हफ्ते लग सकता है मतलब यह कि अगर आप आरपियो वाले शहर में रहते हैं तो आपको अगले दिन मिल जाएगा अगर आप किसी दूसरे जिले में रहते हैं तो आपको दूसरे या तीसरे या फिर चौथे दिन मिलेगा क्योंकि कोई कोई जिला है वो मुख्याले से बहुत दूर भी हो सकता है तो आपको चार दिन वहां पर लग सकते हैं वह अगर आप गाउ से हैं तो आपको जो भी जब भी आपको डिस्पैच का मैसेज मिलेगा आपको चौथे दिन के बाद ही मिलेगा आप चौथे दिन से पहले एक्सपेक्ट ना करें क्योंकि एक लंबा दूरी होता है और जो भी इंडिया पोस्ट का जो अपना है के इंटर्नल सिस्टम है वह अलग-अलग पोस्ट ऑफिस जीपियो ठीक से लाइकवाइस आगे जाता है घ Allen टूर्ह पूरा सिस्टमाटिक तरीके से किस तरीकेस्ट की delivery की जाती है dispatch का SMS आने के बाद तो इसके लिए गाइस मैं आपको recommend करूँ कि हमेशा जो है वो 50 रुपए देकर SMS facility ले लेना चाहिए काफी सुविधा हो जाती है time to time updates आपको मिलते रहेंगे ताकि आप regular basis पे अपना passport का जो है application है उसको track कर सकते हैं और जब भी आपको dispatch का message आ जा जाए तो कोशिश करें कि आप अपने घर पे रहें क्योंकि passport जो है no doubt काफी sensitive record document है और किसी भी दूसरे को नहीं है अगर आगर हमकिए से अच्छी जान-पहचान और तो वह घर के किसी दूसरे सदस्र को दे देगा अभी के सवालों का जवाब देने में तब तक दोस्तों अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हाँ अगर आप हमारे चैनल पासपोर्ट हेल्प लाइन पर पहली बार है ना चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दिजेगा ताकि अगली बार जो मैं को नए और लेटेस्ट वीडियो लेकर आँ तो आप उसे मिस ना कर सकें जहिंद